सीडियेस बिपिन रावत के निधन पर एक तरफ पूरा देश शोक में डूबा था तो दूसरी तरफ इस पर सियासत भी तेज हो गई दरसल हुआ यूँ कि शुकरवार को भारतिय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकेट दिल्ली चावनी स्थित बरार स्क्वेर शमसान घाट पर जनरल रावत और उनकी पतनी को शरत धांज ले देने पहुंचे थे इसी दौरान वहां मौझूद कुछ लोगों ने टिकेट के खिलाफ नारे बाजी की इसे आप भी सुनिये ये वीडियो समाजवादी पार्टी प्रमु ककिलेश यादव ने टूट किया इसके साथ उन्हों ने लिखा जनरल रावत जी के अंतिम यात्रा में किसान निता राकिश टिकेट जी के खिलाफ नारे लगाने वाले भाजपाईयों ने साबित किया है कि वो जै जवान जै किसान के उद्गोश में विश्वास नहीं करते ये सेना का अफमान भी है और किसान का भी शोक के समय में भाजपाईयों का ऐसा अभधर वहवार देश माफ नहीं करेगा